हलो फ्रेंज सब्जी बनने के बाद अक्सर हम लोग मतर के चिल्की को फेक देते हैं लेकिन इसको अगर ना फिक के हम लोग गार्डेन में यूज करें तो बहुत ही किफायती और लाबदायक होते हैं वह कैसे इससे तो खात बनते हैं वह तो अलग बात है लेकिन जब हम लोग को मित्ठी का कमी मैस्स होती है तो बडस को बढ़ बडस औन वंद या जो भी जह Κछी के ढर की जह 1 फोकाण मीट्टी होगी है तो थोड़ा बहुतीं मिट्टी आवेलिवर होते हैं तो इस ताइम ये सब सबजी कांप सिल्खी को कामाते हैं तो पहले तो थोड़ा सा मीट्टी तो ये हम धाल देंगे फ में इस लगाएंगे तब बट हो जाते हैं तो इसकं लिए बड़ा फाइनली मैं आज सोची लिए हूँ कि यह काम करना है चाहे कितना भी ठंड़ा लगे तो इसमें मैं थोड़ा सा पहले मिट्टी भर ली हूँ उसके बाद जो है और इसे पहले फ्रींज कंटेनर को जो है चारू तरफ समय मैं एक प्लास्टिक लगा दिये हूँ आटे का थैली उसी को मैंने लगा दिये थ AIDS ऊघ्याम हिए ठीप जाब हिए ठीब होजी को ली घ्याब झालता ठीपी आलकर आ जाल दिये वह हैं और उसके बाद मैं अपना लेंटेना के प्लैंट लगाऊंगी हाला कि अभी बहुत ठन भी लग रहे हैं और इस ठन में रिपोर्टिंग करना जो होती है फिर भी जो है मैं तो ये डिसिजन ले चुकी थी कि आज मुझे एक काम करना ही है और प्लैंट को सेट करने के बाद इस को जो है सिट कर दूंगी बड़ाबर कर दूंगी और कोई भी पॉधी को साहरा देनी के लिए एक लगडी का तजोड़त होती है तो एक लगडी पहले से आप जो है इस पर लगा के राखिए ताकि प्लैंट को जो है ग्रू होने में थोड़ा सा आसानी हो और उसकी बाद मैं इसको विट्टि हो और बरबर कर दूँगी ऑर धीरे धी जो चिलके जो मैंने डालें यह जो धीरे मैंने दे दी हूँ मिट्टी को बरवर कर दी हूँ और ऐसे भी फ्रेंज लेंटेन प्लेंट पे बहुत ज्यादा देखफल और खात का जोड़त नहीं परते हैं जितना सा मैं जो है दिये हूँ उतना ही जो है काफी हो जाएगा इस प्लेंट के लिए तो मिट्टी सारी मैंने दे दिये और देनी के बाद जो है बहुत अच्छा से वाटरिंग कर देना है और धूप तो अभी होती नहीं हो ही नहीं रही है तो बात ही नहीं है कि बोलने का कि फ्लैंस को रिप्रॉटिंग के बाद धूप में ना रख्या ऐसे भी धूप नहीं हो रहे हैं और अगर धूप होती है अपके एरिया में तो ठोड़ा बहुत जो है दो से तीन दिन तक जो है आप से एरिया में रखेंगे उसके बाद आज करेंगे प्रिंज अगर बात कर लेते हैं वाटरिंग का तो जब भी आप वाटरिंग करेंगे कोई भी प्रैंस को खासकर कि जब बड़ा सा नार में लगा होता है तो बहुत जादा जुए छेक करने का जोफरत होते हैं मेट्टी को बहुत ज्यादा मेट्टी जब शूख जाये उपर स एक से दो इंची तक मिट्टी जब सुख जाए तब ही आप वाटरिंग करेंगे नहीं तो जे निच्चे से जो है जरे गलने लगते हैं और आपका प्रैंस को भी खालाप कर सकते हैं तो हो गया मेरा ये रेडी और फिर इसका ग्रोथ कैसी होगी मैं किसे भी वीडियो पर शेयर करूंगी या तो फिर से मैं एक वीडियो और बनाओंगी इसके उपर जब भी इसका अच्छी से फ्लाइडिंग होगी तो आप लोग के साथ मैं ज़रू शेयर करूंगी और फेज विडियो को लाइक जोरूर किजीगा और फेज वीडियो को अपने दोस्तों पर शेयर करने ना पूलिएगा